नमस्कार दोस्तों, Electric vehicles के हिंदी चैनल पर आपका स्वागत है। अभी तक हमने देखा है कि Electric vehicles की बैटरी लिथियम आयन या लेड एसिड बैटरी से बनाई जाती है, लेकिन एक नए startup Nexus power electric vehicles के लिए बायोडिग्रेडेबल बैटरी बना रही है, जो इलेक्ट्रिक वेस्ट यानी कृषि में हुई क्षति से बना रही है। निकिता बालियर सिंह इस कंपनी की को फाउंडर और सीओओ है। उनका कहना है कि हम ज़्यादातर लिथियम आयन बैटरीज का इस्तेमाल होते हुए देखते हैं, लेकिन असल में लिथियम आयन वातावरण के लिए बहुत खतरनाक होता है और लोगों के लिए भी विषैला होता है। ये बात ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है। निकिता के को फाउंडर जो उनकी ट्विन सिस्टर है, दोनों का प्लान फोर व्हीलर बनाना था शुरुआत में, लेकिन जब उन्होंने नोटिस किया कि ऐसे बहुत सारे Electric vehicles हैं लेकिन लोग इन्हें खरीद नहीं रहे हैं क्योंकि मेंटेनेंस या कॉस्ट उनका बहुत ज़्यादा है। Electric vehicles की बैटरी ही बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है। तो इन सबको देखने के बाद उन्होंने सोचा कि पहले बैटरी पर ही काम किया जाए जो इन व्हीकल्स में फिट हो सके। उसके बाद उन्होंने बैटरी पर काम करना शुरू किया और बैटरी सेगमेंट में किन चीज़ों को ध्यान में रखना है, कौन सी चीज़ों को हमें एड्रेस करना है, इन सब पॉइंट्स को वो जोड़ने लगे। तो उन्होंने अपने पॉइंट्स रखे कि lithium ion batteries toxic hazardous है और दूसरी बात यह है कि लिथियम आयन इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं किया जाता है, तो उनको कुछ ऐसे मटेरियल चाहिए थे जो इंडिया में भरपूर मात्रा में उपलब्ध हो और उसे बनाने में ज़्यादा पैसे भी ना लगे और फास्ट चार्जिंग, ज़्यादा रेंज भी इनके कंसर्न्स थे। तो उन्होंने इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए काफ़ी रिसर्च और स्टडी किया। उन्होंने अपने ग्रैंडफादर के बायोकेमिस्ट्री के बुक्स में भी पढ़ा कि ये इलेक्ट्रोलाइट्स में बेनिफिट हो सकती है और इसी तरह उन्होंने आगे बढ़ा सेल्स बनाने के लिए क्रॉप रेसिड्यू की मदद से। इनके रिसर्च के बाद इन्होंने पहले एक एलईडी बल्ब पर अपना टेस्टिंग किया और बाद में उन्होंने एक इलेक्ट्रिक व्हीकल में बैटरी की टेस्टिंग की और वो सक्सेसफुली काम भी किया। लेकिन उनका कहना है कि इसे और भी एफिशिएंट बनाने के लिए और भी रिसर्च जारी है, क्योंकि मेन मोटो इस बैटरी को बनाने का है, क्योंकि मेन मोटो इस बैटरी को बनाने का फास्ट चार्ज और लॉन्ग रेंज था। उनका कहना था कि हमने फास्ट चार्ज तो अचीव कर लिया अचीव कर लिया है, लेकिन ये उतना फास्ट नहीं है जैसे कि नॉर्मल लिथियम आयन बैटरी को फुल चार्ज करने के लिए चार से पाँच घंटे लगते हैं, लेकिन क्रूड फॉर्म बैटरी यानी नेक्सस पावर की बैटरी को फुल चार्ज होने के लिए 50 से 55 मिनट्स लगते हैं, जबकि ये फिर भी फास्ट नहीं है क्योंकि ऐसा ही रिजल्ट देने वाले थोड़े प्लेयर्स हैं जो सेम चार्ज देते हैं, तो इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। हमारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट जारी रहेगा, बायोडिग्रेडेबल बैटरी भी फुल चार्ज फ्यूल भरे जैसा हो सके। ये batteries two X three X more energy density के हो सकते हैं, जैसे कि बैटरी नैनो पार्टिकल से बनती है और इसके रॉ मटेरियल्स भी लाइटर है, तो ये बैटरी भी लाइट वेट हो सकती है। इस बैटरी में प्रोटीन्स का इस्तेमाल किया गया है, जिससे कि बैटरी में क्विक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफॉर्म होता है, जिसकी मदद से हम चार्जिंग का टाइम रिड्यूस कर सकते हैं। इन बायोडिग्रेडेबल बैटरीज की कीमत के बारे में बात करें तो इनकी कीमत बहुत कम होगी, जबकि इन्हें लिथियम आयन बैटरी से कंपेयर करेंगे, क्योंकि इनमें जो रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल हो रहा है वो बहुत चीप है। तो इस बैटरी की कीमत 30 से 40% तक कम हो सकती है लिथियम आयन बैटरी से। नॉर्मल लिथियम आयन बैटरी की charging life span up to 300 cycles होती है, उसके बाद ये डिग्रेड होना शुरू हो जाती है, जबकि नेक्सस बैटरी में मिनिमम 500 साइकिल्स होते हैं डिग्रेडेशन के शुरू होने से पहले। नेक्सस बैटरी 2022 के फोर्थ क्वार्टर में मार्केट में आएंगी, यानी और दो साल में, क्योंकि इसकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए कंपनी और इसमें आर एन डी कर रही है। कंपनी अपने बैटरीज को market O E M S manufacturers, electric vehicles component dealers को डिस्ट्रीब्यूट करने वाली है। और इतना ही नहीं, आने वाले सालों में company affordable electric four wheeler को भी मैन्युफैक्चर करने वाली है। Nexus batteries made in India affordable batteries होंगी जो फास्ट चार्जिंग और लॉन्ग रेंज देंगी। Go green, go electric.